आप सबी को मेरा प्यार भरा नमस्कार तो तीज का तैवार आने वाला है और तीज के तैवार में पूजन के समय जो सबसे जरूरी होता है वो होता है फुलेरा लगाना तो फुलेरा कैसे लगाते हैं और घर पे इसे कैसे बना सकते हैं आज मैं आपको इस वीडियो में बताने तो तीज का तैवार हम जबी भी करते हैं सिव जी की पूजा करते हैं उसके उपर ये फूलेरा जरूर लगाते हैं आप देख सकते हो नीचे मैंने सिव जी की स्थापना की है और उपर ये फूल के लटके हुए हैं कुछ इसी को फूलेरा कहते हैं तो इसको जरूर लगाना च जो है नया होना चाहिए, उनके जगाए आप किसी कपड़े का यूज कर सकते हो, यहाँ पर मैंने यह 4 काटा लिया है, आप चाहे तो इसके जगा पर नया कोई सा बास यूज कर सकते हो, या फिर कोई भी डंडी हो चार, एक साईज की, तो आप उसे यूज करिये, अब यहाँ तरीके से कपड़े से आप कवर कर लीजिए बिल्कुल असान तरीके से बास और लपड़ी खुझने से ज़्यादा सही ये तरीका है क्योंकि ये घर में एवलेबल होता है आसानी से और कहीं भी मिल जाता है तो इसको अच्छे तरीके से मैं लपेट लूँगी और फुलेरा ब उपर जलाधारी होती है उसके जगा ये फुलेरा का यूज करते हैं हम तीज में तो पंडित प्रदित मिश्रा ने भी हमें बताया है कि फुलेरा जरूर लगाना चाहिए और MP में तो ये सालों साल से लगता आया है पर मुझे पता है कि इस बार ब्रत कथा सुनके बहुत सा प्रूल लगा है देखिए इस तरीके से ये चारों डंडी को मैंने उन लगा दिया और चारों को बिल्कुल ऐसे बांदेना है उसके बाद बीच में इसको खाली नहीं चोड़ना है बीच में भी इसको मैं उन लगा के अच्छे तरीके से उन लगा दीजे या फिर कोई सा भ तो इसको काफी स्ट्रॉंग बनाना है ताकि यह निकले नहीं और देखिए इस तरीके से ऐसे लटकाने के लिए चारो तरफ इसको बान देना है यसे मैंने इसको बान दिया है और इसके उपर मैं अच्छे से नौड करके उपर एक हुक लगा दूंगी जिससे मैं जहां भी इ प्रतीक होता है तो इसमें हम कम से कम नीचे पांच फूल की लरी जरूर लगाएंगे आप चाहें तो फूल की लरी उससे ज्यादा भी लागा सकते हो क्योंकि इसका नाम ही फूलेरा है तो इसमें फूल का यूज जरूर करेंगे और इसमें फूल का यूज करते हैं अब दे से हम इसको फुलेरा लगाएं और ये बिलकूल अच्छा दिखता भी करें नीचे तरीक्या के ब्ंसरे में फुलेरा बनाने का आप ऐसे ही तरीके में लागा सकते हैं तो आपको कैसा लगा मेरा आज यह वीडियो मुझे कर्मिट सक्षन में जरूर बताएं आप भी तीज के पूजा के दिन फुलेरा जरूर लगाएं और पूरे भक्ती भाव से सिभ जी की पूजा करें वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज सब्सक्राइब करें